हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग सीखते हैं कि हम और कौन से वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं NICE की जगह। आपने देखा होगा हम लोग अपनी कन्वर्सेशन में NICE, गुड, बैड वर्ड्स बहुत यूज़ करते हैं। जैसे किसी की अच्छी ड्रेस है तो आप कहोगे NICE ड्रेस। मान लो अगले दिन फिर से उसकी ड्रेस अच्छी लगी और हमें उसको कॉम्प्लीमेंट देना है तो आप कैसे बोलोगे ड्रेस is good या NICE. अगेन आप सेम सेम वर्ड्स रोज़ यूज़ करोगे तो आप थोड़े दिन में सोचने लगोगे कि मेरे पास कोई वर्ड्स ही नहीं है, अब मैं क्या बोलूँ, मैं इससे तो अच्छा ना ही बोलूँ, है ना। तो वहाँ पे आपके पास कुछ ऐसा होना चाहिए, कुछ नए वर्ड्स होने चाहिए कि अगर आप किसी की तारीफ भी कर रहे हो तो आप और अच्छे वर्ड्स यूज़ करो ताकि वो अगला पर्सन इम्प्रेस हो। उसके लिए आपको और अच्छे बेटर वर्ड्स यूज़ करने सीखने चाहिए। तो ज़्यादातर हमारे लिए लैंग्वेज लर्निंग में चैलेंज होता है कि हम बार बार रिपीटिशन कर रहे होते हैं, जो कि हमें अवॉइड करनी चाहिए। हमें नए नए वर्ड सीखते रहने चाहिए। जैसे कि NICE के लिए आप कैसे कैसे NICE यूज़ करते हो। Nice, he is nice, what a nice dress, या आप कहते हो वेदर is very nice, या वॉज the weather nice, है ना। तो NICE वर्ड आप किस किस चीज़ों में यूज़ कर सकते हो, जैसे कि nice weather, nice people, nice appearance के लिए, NICE टाइम के लिए, या NICE फूड के लिए। अलग अलग सिनेरियो में अलग अलग तरह से NICE यूज़ करने में हम और different different तरह के वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं। तो आइए चलिए हम सीखते हैं कि अलग अलग, जैसे NICE वेदर है, NICE वेदर में हम क्या क्या और वर्ड यूज़ कर सकते हैं और किस सिनेरियो में यूज़ करने चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं NICE वेदर से। अगर आप NICE वेदर देखोगे तो उसमें हमारे सिमिलर काइंड्स ऑफ वर्ड्स जो हम यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि fair, pleasant, clear, temperate, clement, lovely, sunny, gorgeous और परफेक्ट। तो हम कैसे बोलते हैं, जैसे अगर किसी ने बोला वॉज the weather nice, तो आप उसका आंसर कैसे करोगे? Yes, it was beautiful, we did not have any rain and the sun shone very every day. It means weather was very beautiful and कोई बारिश नहीं हो रही थी और सन अच्छे से निकल रहा था, हर दिन निकल रहा था। तो अब एक एक करके इन वर्ड्स को हम सेंटेंसेस, इसके एग्जाम्पल सेंटेंसेस देखते हैं और देखते हैं उसका मतलब क्या है। जैसे कि फेयर है, फेयर का मतलब होता है स्वच्छ यानी कि साफ, गोरा और निष्पक्ष। वेदर के केस में फेयर अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो उसका मतलब है साफ, यानी कि weather is fair today, you won't need an umbrella. आज मौसम अच्छा है, साफ है, सुहाना है, आपको छतरी की आवश्यकता नहीं होगी। फेयर में और वर्ड्स भी हैं और भी मीनिंग्स हैं, जैसे कि गोरा, निष्पक्ष। गोरा होता है जैसे आप किसी पर्सन के लिए बोलते हो, पर्सन बहुत फेयर है यानी कि गोरा है। और कई बार अपनी कन्वर्सेशन में बोलते हो this is not fair, यानी कि ये ठीक नहीं है, ये निष्पक्ष है।
अगला वर्ड है प्लेजेंट। प्लेजेंट हम कब करते हैं? जब आपका वेदर बहुत अच्छा साफ दिखता है तो आप कहोगे weather is quite pleasant today, आज मौसम काफ़ी सुहाना है, काफ़ी अच्छा है, मतलब ना ठंड ना वैसा, मतलब मौसम काफ़ी अच्छा है। अगर आप फेयर और प्लेजेंट में देखोगे तो फेयर का मतलब होता है ब्यूटीफुल, फुल, फ्रेश है मौसम, और प्लेजेंट वैसे अच्छा है कि यानी ना ज़्यादा गर्मी ना ज़्यादा ठंडा, तो अच्छा मौसम है। क्लियर का मतलब होता है स्पष्ट या साफ, यानी कि बिल्कुल साफ, क्लियर है। It's such a clear day, let's go for a walk. कितना साफ दिन है, कितना स्पष्ट दिन है, आओ सैर पर चलते हैं। नेक्स्ट है टेम्परेट। टेम्परेट क्लाइमेट का मतलब होता है it has a temperate climate. Temperate मतलब जब आप देखोगे हल्की हल्की बारिश होती रहती है और ये कुछ टाइम पीरियड के लिए, कुछ कुछ दिनों के लिए ऐसा चल रहा होता है, तो आप उसके लिए यूज़ करते हो टेम्परेट क्लाइमेट, यानी कि कुछ दिन से हल्की हल्की बारिश चल रही है और आपका वेदर भी उस टाइप से अच्छा लग रहा है। तो कुछ पोर्शन ऑफ डेज के लिए या पोर्शन ऑफ मंथ्स के लिए आपका एक जैसा क्लाइमेट चल रहा है, हल्की हल्की बारिश का या किसी डिफरेंट तरह का। अगला वर्ड है क्लीमेंट। क्लीमेंट का मतलब होता है अनुकूल, यानी कि अगर हम सेंटेंस में देखें तो हम ये कह सकते हैं कि this is good today is very clement temperature and this is good for picnic, यानी आज का टेम्परेचर अच्छा है, आज का वेदर अच्छा है, अनुकूल है कि हम पिकनिक के लिए जा सकते हैं। क्लीमेंट हम ज़्यादातर तब यूज़ करते हैं जैसे आपका मौसम अच्छा होता है, लवली होता है और माइल्ड होता है, जैसे कि समर में इवनिंग होती है आपकी अच्छी, है ना, तो ऑल ईयर अराउंड आपका एक जैसा चल रहा होता है, तो it has a clement temperature all year around, तो इसका क्लेमेंट तापमान साल भर रहता है। नेक्स्ट वर्ड है लवली। लवली का मतलब है प्यारा। What a lovely weather, मतलब आपका ये वेदर कितना प्यारा है। Next is sunny. Sunny का मतलब है धूप है, मतलब सूरज निकला हुआ है, चमकीला है। What a sunny day, क्या धूप वाला दिन है। गॉर्जियस। गॉर्जियस का मतलब है भव्य, शानदार। What a gorgeous day, मतलब बहुत ही ब्यूटीफुल, not beautiful, बहुत beautiful. So what a gorgeous day, let's go to beach, क्या शानदार दिन है, चलो समुद्र तट पर चलते हैं। परफेक्ट मतलब उत्तम, सुंदर। What a perfect day for going on outing, outing पर जाने के लिए कितना सही दिन है। नेक्स्ट हम करते हैं NICE पीपल। NICE पीपल के लिए हम वर्ड्स यूज करते हैं जैसे kind, good, gentle, generous, polite, wonderful, thoughtful, considerate और अम्यूजिंग। जैसे आप किसी पर्सन के लिए बोलते हो is Reena nice, तो आप कहोगे she is lovely, so good hearted and she is such a good friend. आप देखोगे जब आप ऐसे वर्ड्स बोलते हो ना, smart words यूज करते हो, दूसरे पर्सन को भी अच्छा लगता है और आपको भी अच्छा लगता है कि आपने इस तरह की उसकी क्वालिटीज़ बोली।
चलिए स्टार्ट करते हैं अब इन वर्ड से। काइंड, काइंड का मतलब होता है दयालु। So it was really kind of her to help me. मेरी मदद करने के लिए सही में, वास्तव में वो बहुत दयालु है। मतलब वो इस तरह की उसने मेरी मदद की, बहुत दयालु है, यानी उसने इस तरह की मदद करी। गुड, गुड का मतलब है अच्छा। जनरली हम गुड बहुत यूज़ करते हैं। They are good people and great neighbours. वे अच्छे लोग और महान पड़ोसी हैं। गुड हार्टेड, अच्छे दिल वाले। He is so good hearted, I am sure he will help. वह बहुत अच्छे दिल वाले हैं, मुझे यकीन है कि वह मदद करेगा। जेंटल, जेंटल का मतलब होता है सज्जन। बी जेंटल यानी बहुत ही कोमल है, सज्जन है। Be gentle, she is only a kitten and quite timid. कोमल हो, वह केवल एक बिल्ली का बच्चा है और काफ़ी डरपोक है। Be gentle. Polite, polite का मतलब होता है सभ्य, बहुत ही आराम से, सही से, विनम्र जवाब देता है कोई। Your children are so polite, आपके बच्चे बहुत विनम्र हैं। थॉटफुल, थॉटफुल का मतलब है विचारशील। थॉटफुल ये होता है कि जैसे आप ये देखोगे कि जैसे आप कुछ करने वाले हो तो आप उसमें अपना थॉट लगाओगे कि उससे क्या, उस चीज़ से क्या निकल के आ रहा है, क्या क्या उससे मतलब निकल रहा है। जैसे कि flowers, how thoughtful of you, मतलब अगर कोई फ्लावर्स की बात कर रहा है, उसने फ्लावर्स के बारे में कोई अच्छी बात करी तो आप कहोगे flowers how thoughtful of you, मतलब आपका माइंड इस लेवल तक सोच रहा है। फूल, आप कितने विचारशील हैं। कंसिडरेट, कंसिडरेट और थॉटफुल काफ़ी सिमिलर हैं। कंसिडरेट तब यूज़ करते हैं जब कोई पर्सन किसी चीज़ के बारे में सोच रहा है लेकिन एक्शन करने से पहले भी वो ये सोचता है कि उसका रिजल्ट क्या होगा, मतलब इस लेवल तक का वो पर्सन समझदार है। तो जैसे it was very considerate of you to offer her a lift, उसे लिफ्ट देने की पेशकश करना आपके लिए बहुत विचारणीय था। मतलब अगर वो किसी को लिफ्ट के लिए ऑफर कर रहा है तो वो बहुत सोच के कर रहा है कि अब मुझे उसको लिफ्ट ऑफर करनी है, उसका रिजल्ट भी क्या होगा। मतलब ये एक तरह से थॉटफुल से भी बड़ा थॉटफुल हो गया कि बहुत समझदार सोच विचार के वो ये काम कर रहा है। जेनरस, जेनरस का मतलब होता है उदार, दानी। He is so generous, he lent me all of his revision notes. वह बहुत उदार है, उन्होंने मुझे अपनी सभी रिवीजन नोट्स दिए। वंडरफुल, कमाल है, अद्भुत। They are wonderful couple and good company. वे एक अद्भुत जोड़ी और अच्छी कंपनी है। अम्यूजिंग, फनी, मतलब मनोरंजक या दिलचस्प। She is so funny that story about her trip to London. वह बहुत मज़ेदार है, उसकी लंदन यात्रा की कहानी।
तो आप देख सकते हो अभी तक हमने अगर उन वर्ड्स उन सेंटेंसेस में अगर हम NICE यूज़ करें तो इतना अच्छा नहीं निकल के आता जितना आप ये smart words यूज़ करके आप ला सकते हो। तो चलिए नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं NICE अपीयरेंस। NICE अपीयरेंस के लिए हम वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं जैसे कि lovely, beautiful, pretty, cute, cool, attractive, stunning, eye catching, exquisite. Suppose कोई क्वेश्चन पूछता है, did you find something nice to wear, क्या तुम्हें कुछ अच्छा पहनने के लिए मिला? तो आप उसका आंसर कैसे दे सकते हो? Yes, I bought a gorgeous cream colour dress. अब देखो कि जैसे आप ये लाइन बोलते हो, I bought a gorgeous cream colour dress, gorgeous से ही निकल के आता है बहुत ही ब्यूटीफुल ड्रेस मिली। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे फर्स्ट वर्ड है लवली। लवली का मतलब होता है सुंदर या प्यारा। You look lovely in that dress, आप उस ड्रेस में प्यारी लग रही हैं। ब्यूटीफुल, सुंदर। What a beautiful dress, I love the colour, क्या सुंदर ड्रेस पहनी है, मुझे ये कलर बहुत पसंद है। प्रिटी, सुंदर यानी कि अट्रैक्टिव, आकर्षक लग रहा है। What a pretty necklace, क्या सुंदर हार है। Cute, what a cute handbag, I love it, कितना प्यारा हैंडबैग है, I love it, मुझे इससे प्यार है। कूल, कूल का मतलब है शीतल। सच कूल शूज़, इतने अच्छे जूते। Are they new, क्या वे नए हैं? तो ये अलग अलग सिनेरियोज में आप यूज़ कर सकते हो जब आपको कुछ बिल्कुल कूल सा लग रहा है, ठंडा ठंडा सा लग रहा है, मतलब ऐसे लग रहा है कि airy and good feeling for yourself, तो आप बोलोगे सच कूल शूज़। अट्रैक्टिव मतलब मोह लेने वाला, आकर्षक। He looks very attractive with his new hair cut, अपने नए हेयर कट में वह बेहद आकर्षक लग रहे हैं। स्टनिंग, स्टनिंग मतलब चौंका देने वाला, एकदम से आप किसी चीज़ को देखते हो आप एकदम चौंका जाते हो, कितनी सुंदर है, सुपर्ब, शानदार। तो उस केस में आप बोलोगे he look stunning in that suit, इस सूट में वह बेहद खूबसूरत लग रहे हैं। गॉर्जियस मतलब भव्य, चौंधाने वाला। What a gorgeous colour, where did you buy it, क्या खूबसूरत रंग है, तुमने इसे कहाँ से खरीदा। हमने गॉर्जियस पहले भी यूज़ किया है बट यहाँ पे गॉर्जियस अपीयरेंस के लिए यूज़ हो रहा है। आई कैचिंग मतलब एकदम से आपकी आईज उस चीज़ पे पड़ जाती हैं और उसके बाद हटती नहीं है। आई कैचिंग बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव, आंख को पकड़ लेने वाला। That's an eye catching watch, it's very unusual. ये एक तरह से बिल्कुल आंख को पकड़ने वाली घड़ी है, बहुत ही असामान्य है, बिल्कुल डिफरेंट है।
एक्सक्विजिट मीन्स अति सुंदर, बहुत, यानी ये हम यूज़ करते हैं जब एक्सट्रीमली ब्यूटीफुल किसी चीज़ के बारे में बोलना होता है। Her engagement ring was exquisite, उनकी सगाई की अंगूठी बेहद खूबसूरत थी, which is मतलब किसी से कंपेयर नहीं कर सकते, बहुत खूबसूरत थी। नेक्स्ट आता है NICE टाइम। NICE टाइम के लिए हम लोग क्या वर्ड्स यूज़ करते हैं, जैसे कि cool, fun, great, enjoyable, entertaining, interesting, hilarious, exciting, memorable. अगर कोई पूछता है जैसे did you have a nice time in London, how you will reply? Yes, it was really interesting. Yes, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग था। कूल, कूल का मतलब शीतल। We had such a cool time, did you get the photos? हमारे पास इतना अच्छा समय था, क्या आपको फोटोज़ मिली, तस्वीरें मिली? फन मतलब मनोरंजन, मस्ती करी आपने। We had fun at the water park, हमने बहुत मज़े करे हैं, हमने वाटर पार्क में खूब मस्ती करी। ग्रेट, ग्रेट का मतलब है महान, बहुत। We had a great time in London, हमने लंदन में बहुत अच्छा समय बिताया। इंजॉयबल यानी कि बहुत ही अच्छा, सुखद, सुहावना टाइम हो। It was an enjoyable night, we had fun. वह एक बहुत ही सुखद रात थी, हमने बहुत मज़े किए, इंजॉय किया। एंटरटेनिंग मनोरंजक। It was a very entertaining show, यह बहुत ही मनोरंजक शो था। इंटरेस्टिंग मतलब दिलचस्प। The trip to the museum was really interesting, museum का ट्रिप बहुत ही दिलचस्प था। संग्रहालय की यात्रा वास्तव में दिलचस्प थी। हिलैरियस, हिलैरियस का मतलब होता है extremely funny, super funny. Lunch was hilarious, we laughed so much. ये तब हम यूज़ करते हैं जैसे लंच है, लंच टाइम पे अगर आपकी कुछ फनी डिस्कशंस हों and you laughed so much, तो उस केस में आप यूज़ करोगे lunch was hilarious, we laughed so much. दोपहर का भोजन बहुत ही फनी था, बहुत ही मज़ा आया, बहुत ही प्रफुल्लित था, हम बहुत हंसे। एक्साइटिंग मतलब उत्तेजित करने वाला। It was fun but not as exciting as the boat ride. यह मज़ेदार था लेकिन नाव की सवारी जितना रोमांचक नहीं था। मेमोरेबल मतलब यादगार। It was the most memorable day of my life, वह मेरे जीवन का सबसे यादगार दिन था। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं NICE फूड। NICE फूड के लिए हम क्या क्या वर्ड्स यूज़ करते हैं, जैसे कि tasty, sweet, juicy, yummy, wonderful, delicious, appetising, mouth watering, scrumptious, full of flavour. Tasty, tasty हम काफ़ी यूज़ करते हैं, स्वादिष्ट। The burger was quite tasty, burger काफ़ी स्वादिष्ट था। स्वीट मतलब मीठा। What lovely sweet strawberries, कितनी प्यारी मीठी स्ट्रॉबेरीज।
जूसी, जूसी मतलब रसीला, रसदार। These apples are so juicy, try one. ये सेब बहुत रसदार होते हैं, एक कोशिश करो, एक ट्राई करो। यमी मतलब स्वादिष्ट। डेजर्ट वॉज यमी, मिठाई बहुत ही टेस्टी थी, बहुत स्वादिष्ट थी, बहुत यमी थी। वंडरफुल मतलब अद्भुत। This chicken is wonderful, I would love the recipe. ये चिकन अद्भुत है, मुझे ये नुस्खा पसंद आएगा। डिलीशियस मतलब बहुत टेस्टी, वेरी टेस्टी, स्वादिष्ट। Dinner was delicious, thank you. तो आप अलग अलग वर्ड यूज़ कर सकते हो जब आपको कोई चीज़ बहुत अच्छी, बहुत टेस्टी लग रही है। एपिटाइजिंग मतलब स्वादयुक्त, मज़ेदार। What an appetising smell मतलब ऐसी स्मेल जिसको सूंघते ही एकदम से ऐसे जैसे भूख बहुत और तेज़ लग जाती है। What an appetising smell, I am starving. क्या स्वादिष्ट गंध है, मैं भूख से मरा जा रहा हूँ। माउथ वाटरिंग, स्वादयुक्त, मज़ेदार। मतलब होता है ना जब आपने किसी चीज़ को, किसी डिश को देखा तो ऐसा हो रहा है कि जैसे उसको एकदम से खा लो, इतना उसको देख के एक्साइटमेंट होती है और खाने का मन करता है। Look at mouth watering cake, मुंह में पानी लाने वाला केक देखिए। स्क्रम्शियस मीन्स शानदार, stunning, extremely tasty. Breakfast was scrumptious means नाश्ता बहुत शानदार था। फुल ऑफ फ्लेवर, स्वाद से भरपूर। These pastries are full of flavour, ये पेस्ट्री स्वाद से भरपूर होती हैं। तो इसी के साथ हमने आज सीखे कि NICE की जगह हम और क्या क्या वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं। और आप देखोगे सीरियसली जब आप इनको अपनी कन्वर्सेशन में लेके आओगे तो आपको खुद से बहुत कॉन्फिडेंस आएगा कि हमने बेटर वर्ड्स यूज़ करे, हमने और अच्छे वर्ड्स यूज़ करे और इससे अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। चलिए, thank you so much for watching this video.